नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज इस वीडियो में हम कक्षा सात हिंदी का एक सैंपल क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाले हैं। ये kendriya vidyalaya की अर्धवार्षिक परीक्षा यानी कि हाफ ईयरली एग्जाम का पेपर है आपका। तो चलिए देखते हैं कैसे प्रश्न पूछे गए हैं। सबसे पहले एक अपठित गद्यांश है जिसको पढ़ना है आपको और उसके बाद जो प्रश्न पूछे गए हैं उनके उत्तर देने हैं। संसार में शांति, व्यवस्था और सद्भावना के प्रचार के लिए बुद्ध, ईसा मसीह, मोहम्मद चैतन्य, नानक आदि महापुरुषों ने धर्म के माध्यम से मनुष्य को परम कल्याण के पथ का निर्देश किया। ये जितने भी महापुरुष हैं जो नाम आपको दिए गए, इन सभी ने धर्म बनाए लोगों में शांति बनाए रखने के लिए, सद्भावना के प्रचार प्रसार के लिए, किंतु बाद में यही धर्म मनुष्य के हाथ में एक अस्त्र बन गया। धर्म के नाम पर पृथ्वी पर जितना रक्तपात हुआ उतना और किसी कारण से नहीं, पर धीरे-धीरे मनुष्य अपनी शुभ बुद्धि से धर्म के कारण होने वाले अनर्थ को समझने लगा है। भौगोलिक सीमा और धार्मिक विश्वजनित भेदभाव अब धरती से मिटते जा रहे हैं। विश्व विज्ञान की प्रगति तथा संचार के साधनों में वृद्धि के कारण देशों की दूरियां कम हो गई है। इसके कारण मानव मानव में घृणा, ईर्ष्या, वैमनस्य, कटुता में कमी आई है। मानवीय मूल्यों के महत्व मानवीय मूल्यों के महत्व के प्रति जागरूकता उत्पन्न करने का एकमात्र साधन है शिक्षा का व्यापक प्रसार। अगर लोग शिक्षित होंगे तो वो जानेंगे कि जो वो सभी धर्मों का सम्मान करेंगे, उसकी वजह से धर्म के आधार पर किसी दूसरे व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं करेंगे। ठीक है, तो ये था आपका पैराग्राफ, आपको समझ में आ गया होगा। प्रश्न देखिए क्या है, मनुष्य धर्म के कारण होने वाले अनर्थ को कैसे समझने लगा है? संतों के अनुभव से, वर्ण भेद से, घृणा, ईर्ष्या, वैमनस्य से, कटुता से, अपनी शुभ बुद्धि से। धीरे धीरे मनुष्य समझने लगा है कि अधर्म के कारण क्या क्या अनर्थ हो रहे हैं, वो अपनी शुभ बुद्धि से। और चौथा ऑप्शन आपका सही है। विज्ञान की प्रगति और संचार के साधनों की वृद्धि का परिणाम क्या हुआ है? देशों में भिन्नता बढ़ी है, देशों में वैमनस्यता बढ़ी है, देशों में दूरियां कम हुई है, देशों में विदेशी व्यापार बढ़ा है। तीसरा विकल्प सही है। अगला प्रश्न है, देश में आज भी कौन सी समस्या है? नफरत की, वर्ण भेद की, सांप्रदायिकता की, अमीरी गरीबी की। देश में अभी भी सांप्रदायिकता की समस्या है। धर्म के आधार पर जो भेदभाव होते हैं उसको सांप्रदायिकता कहते हैं। किस कारण से देश में मानव के बीच घृणा, ईर्ष्या, वैमनस्यता एवं कटुता में कमी नहीं आई है? नफरत से, सांप्रदायिकता से, अमीरी गरीबी के कारण, वर्ण भेद के कारण। सांप्रदायिकता के कारण दूसरा विकल्प आपका सही है। मानवीय मूल्यों के महत्व के प्रति जागरूकता उत्पन्न करने का एकमात्र साधन क्या है? शिक्षा का व्यापक प्रसार हो, धर्म का व्यापक प्रसार हो, प्रेम और सद्भावना का व्यापक प्रसार हो, या फिर उपयुक्त सभी। तो इसमें शिक्षा का व्यापक प्रसार बहुत ज़रूरी है, पहला विकल्प सही है।
एक और आपका गद्यांश है, ऐसा है आवेश देश में जिसका पार नहीं, देखा माता का ऐसा रक्तिम श्रृंगार नहीं, कंठ कंठ में गा, गान उमड़ते माँ के वंदन के, कंठ कंठ में गान उमड़ते माँ के अर्चन के, शीश शीश में भाव उमड़ते माँ पर अर्पण के, प्राण प्राण में भाव उमड़ते शोणित तर्पण के। जीवन की धारा में देखी ऐसी धार नहीं, सत्य अहिंसा का व्रत अपना कोई पाप नहीं, विश्व मैत्री का व्रत भी कोई अभिशाप नहीं, यही सत्य है सदा असत की टिकती चाप नहीं, सावधान हिंसक प्रति हिंसा की कोई माप नहीं, कोई भी प्रस्ताव पराजय का स्वीकार नहीं, ऐसा है आवेश देश में जिसका पार नहीं। ये कविता है। सबसे पहले है उपरोक्त पद्यांश में किसके आवेश का उल्लेख हुआ है? माता के, देश के, शत्रु के या फिर इनमें से कोई नहीं। ये आपके जो कविता है उसी की लाइन है, पहली लाइन भी है और आखिरी भी है, देखा है आवेश देश में जिसका पार नहीं। तो किसके आवेश की बात हो रही है? देश के आवेश की। आवेश यानी कि गुस्सा, दूसरा विकल्प सही है। कवि के मतानुसार असत्य क्या है? स्थायी व्रत, अभिशाप, अस्थायी। ये एक लाइन है, देखिए, यही सत्य है सदा असत की टिकती चाप नहीं। तो कहने का अर्थ है कि असत्य जो है वो अस्थायी है, ज़्यादा देर टिकता नहीं है। रक्ति श्रृंगार का अर्थ है वीर सपूतों का रक्त बलिदान करना, रक्त बहाना, शत्रु का खून बहाना, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका अर्थ है वीर सपूतों का रक्त बलिदान करना, तो पहला विकल्प आपका सही है। शोणित तर्पण का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है शत्रुओं का शोषण करना, दूसरा विकल्प सही है। पद्यांश में माता प्रतीक है किसका? देवी का, विश्वमैत्री का, सत्य अहिंसा का या फिर देश का, राष्ट्र का। राष्ट्र का प्रतीक है माता, चौथा विकल्प सही है, जिसे आप भारत माता भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, फूल कौन सी संज्ञा है? ये एक जातिवाचक संज्ञा है और अगर फूल का नाम हो, मान लीजिए यहाँ पर कमल होता तो वो फिर व्यक्तिवाचक संज्ञा होती, ठीक, क्योंकि ये पूरे एक जाति के समूह को रिप्रेजेंट करता है, कौन सा फूल ये नहीं पता, इसे हम जातिवाचक संज्ञा कहेंगे। दूसरा विकल्प सही है। सोना कौन सी संज्ञा है? सोना एक पदार्थ है, एक मेटल है, तो ये द्रव्यवाचक संज्ञा है, तीसरा विकल्प सही है। आप कौन सा सर्वनाम है? आप एक निज निजवाचक सर्वनाम है, तीसरा विकल्प सही है। तुम जा रहे हो, ये कौन सा काल है? जा रहे हो मतलब ये काम अभी हो रहा है, तो ये वर्तमान काल है। समास कितने प्रकार के होते हैं? समास छह होते हैं और नाम भी आपको पता होने चाहिए। अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास, जिसके फ़र्स्ट जो नंबर है वो कोई संख्या होती है, द्वंद्व समास, माता और पिता, भाई और बहन, कर्मधारय समास, बहुव्रीहि समास। ठीक है, तो छह प्रकार के समास होते हैं, तीसरा विकल्प सही है। निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द कौन सा है? एकत्र इकट्ठा होना बिल्कुल सही है, नीरस भी सही है, मंत्रिमंडल भी सही है, योगी राज, ग पे बड़ी की मात्रा आनी थी यानी कि ये अशुद्ध है, सो यहाँ पर आपका चौथा विकल्प सही होगा। निम्नलिखित में से अशुद्ध शब्द कौन सा है? साप्ताहिक, वीणा, वाष्प, सिंदूर। ओ ओके, ये साप्ताहिक लिखा है, ये साप्ताहिक होना चाहिए, सा पे आ की मात्रा आनी चाहिए थी, तो यहाँ पर आपका पहला विकल्प सही है। निम्न में से पानी का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? अंबु, सर, मेघ, पुष्प, नीर। पानी के कई सारे पर्यायवाची आपने पढ़े होंगे, सलिल, पेय, जल, वारी, नीर, तोय, अंबु, उदक, मेघ पुष्प भी होता है। सो अंबु भी है, मेघ पुष्प भी है, नीर भी है, सर नहीं, सर हम बोलते हैं तालाब, सरोवर को। तो यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प सही है। हालांकि ज़्यादातर बच्चे मेघ पुष्प लगाते हैं, उनको लगता है कि शायद ये बादल का होगा, लेकिन बादल के फूल क्या है? मेघ मतलब बादल, पुष्प यानी कि फूल, बारिश ही होती है वहाँ से पानी ही निकलता है, इसलिए मेघ पुष्प भी पानी का ही एक पर्यायवाची शब्द है। ठीक है, सर नहीं है। कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा? कवयित्री, कवियाणी, कवयित्री। कवयित्री होता है, कवयित्री नहीं। सो यहाँ पर आपका तीसरा विकल्प सही है। अगला प्रश्न है, पेड़ से फल गिरा, इस वाक्य में किस कारक की विभक्ति है? कारक आपको याद भी होंगे, कर्ता ने, कर्म को, करण से के द्वारा, संप्रदान के लिए, आपादान से, से या अलग होना, पेड़ से, तो जहाँ पर अलग होने की बात होती है, फल गिर गया अलग हो गया, वहाँ पर आपादान कारक होता है। सो आपका बी विकल्प सही है। कारक आप याद कर लीजिए, संस्कृत में भी बहुत काम के हैं। हर तरह की सुख सुविधाएं पाकर भी पंछी पिंजरे में क्यों नहीं रहना चाहते? इसका सिंपल सा आंसर है, क्योंकि उन्हें बंधन नहीं अपितु स्वतंत्रता पसंद है। सभी कोई देखिए वहाँ पर सभी तरीके की सुख सुविधाएं हैं, उनके पास पिंजरे में खाना समय से मिलता है, लेकिन स्वतंत्रता उन्हें ज़्यादा अच्छी लगती है, इसलिए वहाँ पर वो खुश नहीं है। दादी माँ के स्वभाव का कौन सा पक्ष आपको सबसे अच्छा लगता है और क्यों? ये प्रश्न आप ही के लिए है, आप ही बताएंगे। सो उनके स्वभाव के जो पक्ष आपको अच्छे लग सकते हैं, सेवा, संरक्षण, रक्षा करना दूसरों की, परोपकारी, और जो उनका सरल स्वभाव था, सरल। वो भले ही मुंह से कड़वी हो, लेकिन घर के सदस्य और दूसरे जो लोग थे उनकी आर्थिक मदद के लिए हमेशा तैयार रहती थी। ये उनमें जो कुछ अच्छी चीज़ें थी वो आप यहाँ पर लिखेंगे। अगला प्रश्न है, नदियों को माँ मानने की परंपरा हमारे यहाँ काफ़ी पुरानी है, लेखक लेकिन लेखक नागार्जुन उन्हें और किन रूपों में देखते हैं? नदियों को माँ माना जाता है, गंगा माँ, यमुना माँ आपने सुना होगा, लेकिन ये बहुत पहले से है। लेकिन माँ के अलावा लेखक जो हैं नागार्जुन, वो उनको बहन, बहन, बेटियाँ, प्रेयसी आदि रूपों में भी देखते हैं। अगला प्रश्न है, पांच पांडवों के नाम क्रम से लिखो। कहने का अर्थ है सबसे पहले सबसे बड़े का नाम, सो युधिष्ठिर, भीम, अर्जुन, नकुल और सबसे छोटे सहदेव। ठीक है, अगला प्रश्न, किन बातों से ज्ञात होता है कि माधव दास का जीवन संपन्नता से भरा था और किन बातों से ज्ञात होता है कि वह सुखी नहीं था? ये इसका आंसर तीन नंबर का प्रश्न है, थोड़ा बड़ा भी आप लिखेंगे। सो कहानी आप सभी जानते होंगे कि माधव दास की बड़ी संगमरमर की कोठी थी, सुंदर बगीचा था, रहने के ठाट बाट थे। चिड़िया, चिड़ियों को कहना कि तेरा जो सोने का पिंजरा बनवा दूंगा, मेरे पास ढेर सारा सोना है, कई कोठियाँ हैं, बगीचे हैं, दास दासियाँ, उससे वो दर्शाता है कि उनका जो जीवन था उसमें संपन्नता थी, सब कुछ था उनके पास। उसका अपने आप में ये सोचना, सब कुछ प्राप्त करके जीवन में खालीपन है, पूरे घर में उसका अकेले रहना, चिड़ियों को अपने बगीचे में रहने के लिए मजबूर करना ताकि सुंदर चिड़िया को बार बार देख सके, उसका चहचहाना सुन सके, तो ये सभी चीज़ें दर्शाती है कि सभी सुख सुविधाएं उसके पास थी, लेकिन फिर भी वो मन से खुश नहीं था। पेड़ और खंबे में दोस्ती कैसे हुई? एक दिन जब ज़ोरों से आंधी आती है तब खंबा जो है पेड़ के ऊपर गिरने से खुद को रोक नहीं पाता। उस वक्त पेड़ जो है वो खंबे को संभाल लेता है और स्वयं जख्मी हो जाता है। इस कारण खंबे का जो गुरूर है वो थोड़ा कम कम होता है और आखिर में दोनों में दोस्ती हो जाती है। मैं पर्यावरण रक्षा हूँ, मैं पर्यावरण रक्षक हूँ होना चाहिए। इसके ऊपर आपको एक अनुच्छेद लिखना है और ये छः नंबर का प्रश्न है। तो किस तरीके से आप पर्यावरण को बचाएंगे, प्रदूषण कम करेंगे, अलग-अलग पानी बचाएंगे, पेड़ पौधे लगाएंगे, सभी चीज़ें आप इसमें लिखेंगे और इस तरीके से आपका जो चालीस नंबर का प्रश्न पत्र है वो ख़त्म होता है। उम्मीद है आप सभी को ज़्यादातर प्रश्नों के उत्तर आते होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।